जै बाबा के दार जै बाबा के दार जै बाबा के दार देविय आभासे सुसजित इस पवित्र कार्खम में हमारे साथ मंच पर उपस्तित सभी बरिष्ट महानुभाव इस पावन पवित्र भूमी पर पहुँचे हुए सभी सद्धालुगन आप सब को आदर पूर्वग मेरा नमस्कार आज सभी मठों सभी बारा जोतिलिंगों अनेक शिवाले अनेक शक्ति धाम अनेक तिर्थ खेत्रों पर देश के घणमान्य महापुरुष पुझ्य संतगण पुझ्य संकराचारिय परंपरा से जुड़े हुए सभी बरिश्टस रशी मनशी और अनेक सरद्धालू भी देश के हर कोने में आज केदावनात की इस पवित्र भूमी के साथ इस पवित्र माहोल के साथ सासरीर नहीं लेकिन आत्मिक रूप से वर्चुल माद्यम से टेक्नलोजी की मदद से वो वहां से हमें आशिरवात दे रहे हैं आप सभी आदी संकराचारिय जी की समाधी की पुनस्थापना के साक्षी बन रहे हैं ये भारत की आध्यात्मिक समृत्ति और व्यापकता का बहुत अलोकिक दर्श्य है हमारा देश तो इतना विशाल है इतनी महान रशी परंपरा है एक से बढ़कर एक तपस्वी आज भी भारत के हर कौने में आध्यात्मिक चेतना को जगाते रहते हैं एचा अनेक संतगन आध्येश के हर कौने में और यहाँ परी हमारे साथ जुड़े हुए है लेकिन संबोधन में अगर मैं सिर्फ उनका नामों लेक करना चाहूं तो भी शायद एक सब्ता कम पड़ जाएगा और अगर एकाद नाम छूड़ गया तो तो शायद मैं जीवन भर किसी पाप के बोज में दब जाऊंगा मेरी इच्छा होते हुए भी मैं इस समय सभी का नामों लेक नहीं करवा रहा हूं लेकिन मैं उन सब को आधर पुर्वक पड़ाम करता हूं वे जहां से इस कारकम में जुड़े हैं उनके आशिरवाद हमारी बहुत बड़ी शक्ति हैं अनेक पवित्र कार्य करने के लिए उनके आशिरवाद हमें एक शक्ति देंगे ये मेरा पुरा भरोसा है हमारे यहां कहा जाता है आवाहनम नजानामी नजानामी विसरजनम पुज़म चैविना जानामी छमस्वत परमेश्वरम इसलिए मैं रदे से ऐसे सभी व्यक्तियों से माफी मांगते हुए इस पुन्य अवसर पर देश के कोने कोने से जुड़े संकराचारिया रिशिगान महान संत परंपरा के सभी अन्यवाई आप सब को यही से प्रणाम करके मैं आपका आशिरवाद मांगता हूँ साथियों हमारी उपनिशदों में आदी संकराचारी जी की रचनाओं में कई जगह नेती नेती जब भी देखो नेती नेती एक ऐसा भाव विश्व नेती नेती कहकर एक भाव विश्व का विस्तान भिया गया है राम चरीत मानस को भी अगर हम देखें तो उसमें भी इस बात को दोहराया गया है अलग तरीके से कहा गया है राम चरीत मानस में कहा गया है कि अभिगत अकथ अपार अभिगत अकथ अपार नेती नेती नित निगम कह अरखात कुछ अनुभव इतने अलोकिक इतने अनंत होते हैं कि उन्हें शब्दों से व्यक्त नहीं किया जा सकता बाबा केदार नात की सरन में आकर जब भी आता हूँ यहां के कन कन से चुड़ जाता यहां की हवाएं यह माले की चोटिया यह बाबा केदार का सानिद्य नजाने कैसी अनुभूती की तरफ फींच के लिए चला जाता है जिसके लिए मेरे पास शब्द है ही नहीं दिपावली के पवित्र पर्व पर कल मैं सीमा पर अपने सहिनिकों के साथ था और याद तो यह सहिनिकों की भूमी पर हूँ मैंने त्वहारों की खुश्यं मेरे देश के जवान बीर सहिनिकों के साथ बाटी देश वाज़ियों का प्रेम का संदेश देश वाज़ियों के उनके प्रतिस्रद्धा देश वाज़ियों के उनके आशिरवाद एक सो तीस करोड आसिरवाद लेकर के मैं कल्टसेया के जवानों के बीच गया था और आज मुझे गोवर्धन पुजा के दीन और गुजरात के लोगों के लिए तो आज नया वर्ष है गोवर्धन पुजा के दीन केदार नाज़ी में दर्षन पूजन करने का मुझे सववाग्य मिला है बाबा केदार के दर्षन के साथ ही अभी मैंने आदी संकराचारी जी की समाधिस्तान वहाँ कुछ पल बते मैंने बिताए एक दिव्य अनुभूती का वो पल था सामने बैठते ही लग रहा था कि आदी संकर के आखों से वो तेज बुंज वो प्रकाश पुंज प्रवाइत हो रहा है जो भव्य भारत का विश्वास जगा रहा है संकरा चारे जी की समाधि एक बार फीर और अधिक दिव्य औंष्वरूप के साथ हम दिव्य प्रवाइच ऑफ के साथ हम सब के बीश है इसके साथ ही सरस्वती तटपर घाट का निर्मान भी हो चुका है और मन्दा किनी पर बने पुल से गरुड़ चटी उस मार को भी सुगम कर दिया गया है और गरुड़ चटी का तो मेरा विशेद ना था भी रहा है यहाँ एक दो लोग हैं पुराने जो पहचान जाते हैं मैंने आपके दर्शन किये मुझे अच्छा लगा साथू तो चलता भला यानि पुराने लोग तो चले गए हैं कुछ लोग इस थान को छोड़ के चले गए हैं कुछ लोग गई धरा को छोड़ करके चले गए अब मनला किनी के किनारे बाड से सुरक्षा के लिए जिस दिवार का निर्मान किया गया है इसे सरधारों की आत्रा अब और सुरक्षित होगी तीस पूरी वहत्यों के लिए नए बने आवासों से उन्हें हर मौसम में सुविदा होगी भगवान केदार राज की सेवा उनके लिए अब कुछ सरल होगी कुछ आसान होगी और मैंने तो पहले देखा है कभी प्रकृतिक आपदा आ जाती थी तो यात्री यहां फस जाते थे तो इन पूरोहितों की घरों में ही एक एक कमड़े में इतने लोग अपना समय बिताते थे और मैं देखता था था कि हमारे पूरोहित खुद बाहर ठंड में ठिटूरते थे लेकिन अपनी जो यजमान आते थे जो अपने उनकी चिंता करते थे मैंने यह सब देखा हुआ है उनके भक्ति भाव को मैंने देखा हुआ है अब उन मुसीबतों से उनको मुक्ति मिलने वाली है साथियों आज यहां यात्री सेवाओं और सुविधाओं से जुड़ी कई योजनाओं का सिलान्याद भी हुआ है परियत्रक सुविधा केंद्र का निर्माण हो यात्रियों की और इस इलाके के लोगों की सुविधा के लिए आधुनिक अस्पताल हो सारी सुविधाओं वाला अस्पताल हो रेन शेंटर हो ये सभी सुविधा सुविधाओं सुविधाओं की सेवा का माद्यम बनेगी उनके तिर्थाटन को अब कश्ट से मुक्त केदार से युक्त जैब होले के चन्रों में लीन होनेगा यात्यों के एक सुखत अनुभव होगा साथियों बरसों पहले बुक्सान यहां हुआ था वो अकल्पनिय था मैं मुख्यमंत्री को गुजरात का था लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं पाया था मैं यहां दोड़ा चला आया था मैंने अपनी आँखों से उस तबाही को देखा था उस दर्द को देखा था जो लोग यहां आते थे वो सोचते थे कि क्या अब यह हमारा केदार धाम यह हमारा केदार पुरी फिर से उठ खड़ा होगा क्या लेकिन मेरे भीतर की आबाहट कह रही थी यह पहले से अधीक आन बान शान के साथ खड़ा होगा और यह मेरा विश्वास बाबा केदार के कारण था आदी संकर की साधना के कारण था रुश्यों मुनियों की तपस्यां के कारण था लेकिन साथ-साथ कच के भुकम के बाद कच को खड़ा करने का मेरे पास अनुभव भी था अर इसलिए मेरा विश्वास था और आज वो विश्वास अपनी आँखों से साकार हुआ देखना इससे बड़ा जीवन का क्या संतोष हो सकता है मैं इसे अपना सहुभागे मानता हूँ कि बाबा के जार ने संतों के अशिरवाद ने इस पवितर धरती ने जिस मिट्टी ने जिसकी हवाओं ने कभी मुझे पाला पोसा था उसकी है सेवा करने का सौभागे मिलना इससे बड़ा जीवन का पुन्य क्या होता है इस आधी भूमी पर सास्वत के साथ आधुलिक्ता का ये मेल विकास के ये काम भगवान संकर की सहज कुर्पा का ही परनाम है ये इश्वर नहीं क्रडिट ले सकता इंसान क्रडिट नहीं ले सकता इश्वर कुर्पा ही इसकी हगदार है मैं इस पुनित प्रयासों के लिए उत्राखन सरकार का हमारे उर्जावान नौजवान मुख्यमंत्री धामी जी का और इस कामों की जिम्मेदारी उठाने वाले सभी लोगों का भी आज रदय से धन्यवाद करता हूं जिन्होंने एडी चोटी का जोर लगा करके इस सपनों को पूरा किया है मुझे पता है यहां बर्फबारी के बीच भी किस तरह याने पुरा साल भर काम करना मुश्किल है यहां बहुत कम समय मिलता है लेकिन बर्फबारी के बीच भी मेरे हमारे सर्मिक भाई बहन जो पहड़ों के नहीं थे बहार से आये थे बे यह इश्वरिय कारिय मान करके बर्फबर्षा के बीच भी माइनस टेंपरिचर के बीच भी काम छोड़कर के जाते नहीं थे काम करते रहते थे तब जाकर के यह काम हो पाया है मरा मनिहा लगा रहता था तो मैं बीच भीच में ड्रोन की मदद से टेकनलोजी की मदद से मेरे जब्तर से यहां का पूरा मैं यह एक प्रकार से वर्चूल याता करता था मैं उसकी बारिक्तियों के देखता सा काम कितना पहुँचा आप महिने पहले कहां थे इस महिने कहां पहुँचे लगा था देखता था मैं केदार राद मंदिर के सभी रावल और सभी पुजारियों का भी आज विशे इस रुप से आभाड प्रकर दना चाहता हूँ क्योंकि उनके सकानात पक रवये के कारण उनके सकानात पक प्रयासों के कारण और उन्होंने परंप्राओं का जो महरा मारदर्शन करते रहे उसके कारण हम इसको इस पुरानी विरासत को भी बचा पाए और आधुलिता भी ले पाए और इसके लिए मैं पुजारियों का से अभार व्यक्ता करता है आदी संक्राचारिय जी के विशे में हमारे विद्वानों ने कहा है संक्राचारिय की जिलिये हर विद्वान ने कहा है शंकरो शंकरह साक्षाद अर्थाथ आचारिय संकर साक्षाद भगवान संकर का ही श्वरूप थे ये महिमा ये देवत्व आप उनके जीवन के हर च्छन हम अनभव कर सकते हैं उसके तरब ज़रा नजर करें तो सारी स्वूत्या सामने आ जाती हैं छोटी सी उम्र में बालक उमर में अध्भूत बोध बाल उम्र से ही सास्त्रों का ज्ञान का विज्ञान का निरंतर चिंतन और जिस उम्र में एक साधारन मानवी साधारन रूप से संसार की बातों को थोड़ा देखना समझना शुरू करता है थोड़ी जागरूती का प्रालम होता है उस हुमर में वो प्वेदांत की गहराई को उत्लियत गुढ़ारत को सांगो पांग विवोईचन उसकी व्याख्या अभीरत्रूप से क्या करते थे यह संकर के भीतर साक्षात संकरत्व का जागरण के सिवा कुछ नहीं हो सकता है यह संकरत्व का जागरण था यहां संस्क्रीत और वेदों के बड़े बड़े पंडीत यहां भी बैठे हैं और वर्चुली भी हमारे साथ जूड़े हैं आप जानते हैं कि संकर का संस्क्रीत में अर्थ बड़ा सरल है संकर का अर्थ संस्क्रीत में होता है संकरोती सहरंकर है यानि जो कल्यान करे वही संकर है इस कल्यान को भी आचार्य संकर ने प्रत्यक्ष प्रमानित कर दिया था उनका पूरा जीवन जितना असाधरन था उतना ही वो जनसाधरन के कल्यान के लिए समर्पित थे भारत और विश्व के कल्यान के लिए अहर नीश अपनी चेतना को समर्पित करते रहते थे जब भारत राग द्वेश के भवर में फस करके अपनी एक जुड़ता को खो रहा था कब यानि कितना दूर का संत देखते हैं तब संकराच एरी जी ने कहा था नमे द्वेश रागो नमे द्वेश रागो नमे लोब मोह मदो नईव में नईव मात्सर्य भाव अर्थात राग द्वेश लोब मोह इर्शा अहम ये सब हमारा स्वभाव नहीं है। जब भारत की जाती पंत की सिमाओं से बहार देखे की शंकाओं आशंकाओं को उपर उठने की मानव जात को जुर्रत थी। तब समाज में चेतना फुकी रादी संकरें कहां नमे मृत्य शंकाओं नमे जाती बेदः यानि नास विनास की शंकाओं जात पात के भेद से हमारी परंपरा का कोई लेना देना नहीं है। हिस्सा नहीं है। हम क्या है। हमारा दर्शन और विचार क्या है। यह बताने के लिए आदी शंकर ने कहा। चिदानन्द रूप चिदानन्द रूप शिवोहम शिवोहम। अर्थात आनन्द स्वरूप सिव हम ही है। जीवत्व से ही सीवत्व है। और अद्वैत का सिध्धान कभी कभी अद्वैत के सिध्धान को समझाने के लिए बड़े बड़े ग्रंथों की जरूर पड़ती है। मैं तो इतना विद्वान नहीं हूँ। मैं तो सरल भाजा में अपनी बात समझता हूँ। और मैं इतना ही कहता हूँ। जहां अद्वैत नहीं है वही तो अद्वैत है। संक्राचैरेजी ने भारत की चेतना में फिर से प्रान फुके। और हमें हमारी आर्थिक परमार्थिक उन्नति का मंत्र दिया। उन्होंने कहां ज्ञान भी हिना। देखिए ज्ञान की उपासना क्या महिमा हमारे कितरा महत्व रखता है। ज्ञान भी हिनह सर्वमतेन मुक्तिम नभजती जन्मशतेन। यानिगी दूख, कस्ट और कठेनाईयों से हमारी मुक्ति का एक ही मार्ग है। और वो है ज्ञान। भारत की ज्ञान की विज्ञान और दर्सन की जो कावातीत परंपरा है। उसे आदि संकराचार जी ने फिर से पुनर जिवित किया। चेतना भर दी। साथियों एक समय था जब अध्यात्म को धर्म को केवल रूठियों से जोड़ कर। कुछ ऐसी गलत मर्यादा और कल्पनाओं में जोड़ कर देखा जाने लगा था। लेकिन भारतिय दर्शन तो मानव कल्यान की बात करता है। जीवन को पुनरता के साथ होलिस्टिक एप्रोच के साथ होलिस्टिक वे में देखता है। आदि संकराचार जी ने समाज को इस सत्य से परिचित कराने का काम किया। उन्होंने पवित्र मठों की स्थापना की, चार धामों की स्थापना की, द्वादर जोति रंगों का उनर जागृति का काम किया। उन्होंने सब कुछ त्याग कर देश, समाज और मानवता के लिए जीने वालों की एक ससक्त परंपरा खड़ी की। आज उनके अधिस्तान भारत और भारतियता का एक परकार से संबल पहचान बने हुए है। हमारे लिए धर्म क्या है? धर्म और ज्ञान का संबंध क्या है? और इसलिए तो कहा गया है अथातो ब्रह्म जिग्यासा। इसका मंत्र देने वाली उपनिशदिय परंपरा क्या है? दो हमें पल प्रतिपल प्रश्न करना सिखाती है। और तभी तो बालग नची केता यम के दर्वार में जाकरके यम के आँख मिलाकरके पूछ देता है, यम को पूछ देता है। ब्रत्य क्या है वताओ, प्रश्न पूछना, ज्ञान अर्जीत करना। अथातो धर्म जिग्यासा। हमारी इस विदासत को हमारे मठ हजारों सालों से जीवित रखे हुए हैं। उसे समर्ज कर रहे हैं। संस्कृत हो, संस्कृत भासा में वैदी गणित जैसे विज्ञान हो। इस मठों ने, हमारे संक्राचारी की इस परंपरा ने, इन सब का सवरक्षन कर, पीडी दर पीडी मार्द दिखाने का काम किया है। मैं समझता हूँ, आज के इस दोर में, आदी संक्राचारी जी का सिध्धान और ज्यादा प्रासंजनी हो गए है। साथियों, हमारे यहां सदियों से, चार धाम यात्रा का महत्व रहा है। द्वादस जोति लिंक के दर्शन की, सक्ति पिठों के दर्शन की, अस्त मिनाईजी के दर्शन की, यह सारी आता की परंपरा, यह तिर्थाटन हमारे यहां जीवन कान का हिस्सा माना गया है। यह तिर्थाटन हमारे लिए सरफ सैर सपाटा परियटन भर नहीं है। यह भारत को जोड़ने वाली, भारत का साक्षात कराने वाली एक जीवन्त परंपरा है। हमारे यहां हर किसी कोई है, कोई भी वक्ति होगा। उसकी इच्छा होती है कि जीवन में कम से कम एक बार चार धाम जरूर हो लें। द्वादर जोतिलिंग का दर्शन जुरूर कर लें। मा गंगा में एक बार डुप की जरूर लगा दे। पहले हैं, हम घर में बच्चों को सुरू से ही सिखाते थे। परंपरा थी। बच्चों को घर में कुछ सिखाय जाता था। सवराष्ट्रे सोमना था चा स्री शहले मली का जुनरम। बच्चपन में सिखाय जाता था। वादर जोतिलिंग का ये मंत्रा गर बैठे बैठे। एक ब्रहत भारत का विशाल भारत का हर दिन यात्रा करा देता था। बच्चपन से ही देश के इस अलग-अलग हिस्सों से जुडाव एक सहज संस्कार बन जाता था। ये आस्था, ये विचार पूरब से पस्चिन तक, उत्तर से दच्चिन तक भारत की एक जीवित इकाई में बदल देता है। राष्ट्री एक्ता की ताकत को बढ़ाने वाला एक भारत से भारत का भव्य दर्शन सहज जीवन व्यवस्ता का हिस्ता था। बावा के दारनात के दर्शन करके हर स्थर धालू एक नई उर्जा लेकर जाता है। साथियों, आदी संक्राचारी की विरासत को इस चिंतन का आज देश अपने लिए एक प्रेणा के रूप में देखता है। अब हमारी संस्कृति के हमारी स्विरासत को आस्ता के केंद्रों को इसी गवरो भाव से देखा जा रहा है जैसा देखा जाना चाहिए था। आज अयोध्या में भगवान स्री राम का भव्य मंदीर पूरे गवरो के साथ बन रहा है। अयोध्या को उसका गवरो सज्यों के बाद वापस मिल रहा है। अभी दो दिन पहले अयोध्या में दिपोत्षव का भव्य आवजन और पूरी दुनिया ने उसे देखा है। भारत का प्राचिन सांस्कृतिक स्वरूप कैसा रहा होगा। आज हम इसकी कल्प ना कर सकते हैं। इसी तरह उत्तरपदेश में ही कासी का भी काय कल्प हो रहा है। विश्वनात धाम का कार्य बहुत तेज गती से अब तो पूर्णता की तरफ आगे बढ़ रहा है। बनारस में, शारनात, नदिग में कुशी नगर, बोध गयां। यहां सब जगा पे एक बुद्ध सर्कीर के अंतरराश्टिये परियवेट तरफ को आकर्शित करने के लिए, विश्व के बोध के भक्तों को आकर्शित करने के लिए एक बहुत तेजी से काम चल रहा है। एक पूरा सर्कीर बनाने का काम भी अचल रहा है। भारत आधी संकराचेरे जैसे हमारे मनीश्यों के निर्देशों में सुद्धा रखते हुए, उस पर गवरों करते हुए आगे बढ़ रहा है। साथियों, इस समय हमारा देश आधाधी का अमृत महोसव मी मना रहा है। देश अपने भविष्य के लिए, अपने पुनर निर्मार के लिए नए संकल्प ले रहा है। अमृत महोसव के इस संकल्पों में से, आधी संकराचारी जी को हमें प्रकारते अपनी बहुत बड़ी प्रेणा के रुप में देख सकते हैं। अब देश अपने लिए बड़े लक्ष तैयार करता है। कथीन समय और सिर्फ समय नहीं, समय की सिमा भी हम निधारी करते हैं। तो कुछ लोग कहते हैं, कि इतने कम समय में यह सब कैसे होगा। कभी कभी लोग यह भी कहते हैं, यह होगा भी के नहीं होगा। और तब मेरे भीतर से एक यह आवाज आती है। 130 करोर देश वासों के आवाज में यह सुनाई देती है। और मेरे मुह से यही निकलता है। एकी बात निकलती है। समय के दाइरे में बंद कर भैभीत होना अब भारत को मंजूर नहीं है। आप देखिए आदी संकनाचार जी को छोटी सी आयू थी। घर वार परिवार छोड़ दिया सन्यासी बन गए। कहां केरल का कालरी और कहां केदार कहां से कहां चल पड़े। सन्यासी बने। बहुत ही कम आयू में इस पवित्र भूम में उनका शरीर इस धरती से बिलीन हो गया। अपने इतने कम समयम उन्होंने भारत के भुकोल को चैतन्य कर दिया। भारत के लिए नया भविश्य गर दिया। उन्होंने जो उर्जा प्रजवलित की वो आज भी भारत गतिबान बनाये हुए है। आने वाले हजारों साल तक ये गतिबान बनाये रखेगी। इसी तरह स्वामी विवेकरंजी को देखिए। स्वाधिन्ता संग्राम में अनेक अनेक सेनानियों को देखिए। ऐसी कितनी ही महान आत्माएं महान विवूतियां इस धर्ति पर आकर यहां प्रकट हुई जिनोंने समय की सिमाओं का उलंगन कर छोटे से कालखन में कई-कई यूगों को गड़ दिया। यह भारत इन महान विवूतियों की प्रेड़ा उपर चलता है। हम सास्वत को एक प्रकार से स्विकार करते हुए हम क्रिया सिल्ता पर विश्वास करने वाले लोग हैं। इसी आप विश्वास को लेकर देश आच इस अमुरुत काल में आगे बढ़ रहा है। और ऐसे समय में मैं देश वासियों से एक और आगरह करना चाहता हुए। स्वाधिन्ता संग्राम से जुड़े अईतिहास्तिक स्थानों को देखने के साथ साथ। ऐसे पवित्र स्थानों को पही जादा से जादा जाएं। नई पीड़ी को लेकर के जाएं। परिचित कराएं। मा भारती का साथ शातकार करें। हजारों साल की महान परंपरा की चेतना का अनुभूती करें। आज़ादी के अमृत काल में स्वतंत्रता आज़ादी का ये भी एक महोत्सभ हो सकता है। हर हिंदुस्तानी के दिल में हिंदुस्तान के हर कौने कौने में हर कंकर कंकर में शंकर का भाव जग सकता है। और इसलिए निकल पड़ने का ये समय है। जिनोंने गुलामी के सैंकडों वर्षों के कालखन में हमारी आस्था को बांद करके रखा। हमारी आस्था को कभी खरोच जग नहीं आने दी। गुलामी के कालखन में ये छोटी सेवा नहीं थी। कि आजहदी के कालखन में उस महान सेवा को उसको पूझना, उसके तरपन करना, वहां तप करना, साधना करना क्या हिंदुस्तानी का नागरिक का करतप्य नहीं है। और इसलिए मैं कहता हूँ, एगनागरिक के तोर पर हमें इन पविस्तासानों को भी दर्शन कर लिग लिए जाना चाहिए। उनसानों की महिमा को जानना चाहिए। साथियों, देव भूमी के प्रती, असीम सद्धा रखते हुए, यहां की असीम संभावना उपर विश्वास करते हुए, आज उत्राघं की सरकार, यहां विकास के महा यग्य से जुड़ी है, पूरी ताकत से जुड़ी है। चार धाम सडक परी योजना पर तेजी से काम हो रहा है, चारो धाम हाइवे से जुड़ रहे हैं, बविश में यहां केजार नाजी तक सरद्धालू के वल कार के जरी आ सके, इससे जुड़ी प्रक्रिया भी सुरू हो गई है। यहां पांस में हो पवित्र हैमकुन साब जी है, हैमकुन साब जी के दर्शन आसान हो इसके लिए, वहां भी रॉप बनाने की दिशा में काम तैयारिया चल रही हैं। इसके अलाबा रिशिकेश और कन प्रयाक को रेल से भी जोड़ने का प्रयास हो रहा है। अभी मुक्हिमंती जी कहते थे, पाड़ के लोगों को तो रेल तेखना भी दुश्कर होता है। दिल्ली, दहरादुन, हाइवे ये बनने के बाद दहरादुन से दिल्ली आने वालों के लिए समय और कम हो जाने वाला है। इस सब कामों को, उत्राखन को, उत्राखन के परियतन को बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है। और मेरे शब्द उतराखन के लोग लिख करके रखे, जिस तेज गती से इंफ्रास्रक्टर बन रहा है, पिछले सो साल में जितने यात्री हाँ आये हैं न, आने वाले दस साल में उससे भी जादा आने वाले हैं, आप कल्पना कर सकते हैं, यहां की अर्थ बबस्ता को कितनी ब यह उतराखन का दसक है, मेरे शब्द लिख के रखिये, मैं पवित्र धरती पर से बोल रहा हूं, हाल की दिनों में हमने सभी ने देखा है, कि किस किस तरह चार धाम यातां आने वाले सरधालों की संख्यां लगातार रेकॉर्ड तोड रही हैं, और यह कोविड न होता, तो न जाने, यह संक्या कहां से कहां पहुँच गई होती, उतराखन में, मुझे ये भी बहुत खुशी हो रही है, खास करी मेरी माताएं बहने, और पहड में तो माताओं बहनों की ताकत का इक अलग ही सामर्त होता है, जिस प्रकार से उतराखन के छोटे छोटे स्थानों पर, प्रकृति की गोद में होमस्टे का नेटवर्ग बन रहा है, सेंकडो होमस्टे बन रहे हैं, माताएं बहने और लोग भी जी आत्री आते हैं, बेबी होमस्टे को पसंद करने लगे हैं, रोजगार भी मिलने वाला है, स्वाविमान से जीने का आउसर भी मिलने वाला है, यहां की सरकार जिस तरह दिकास के कारियों में जुटी है इसका और एक लाब हुआ है यहां गौना तो हमेशा दुनते थे पहाड का पानी और पहाड की जवानी कभी पहाड के काम आती नहीं मैंने इस बात को बदरा है अब पानी भी पहाड को काम आएगा जवानी भी पहाड को काम आएगी पलायन रुकना है एक के बाद एक जो निरने हो रहे हैं पलायन रुकना है मान के चलिए सातियों मेरे नवजवान दोस्तों ये दसक आपका है उत्तरा खंड का है उजवल भविश्य का है बाबा के दार के अशिरवाद हमारे साथ है ये देव भूमी मात्र भूमी की रक्षा करने वाले अनेको वीर बेटे बेटियों की ये जन्मस्थली भी है यहां का कोई घर कोई गाव ऐसा नहीं है जहां पड़ाकरम की कोई गाथा का परिचे न हो आदेश जिस तरह अपनी सेनाओं का आधुनी करन कर रहा है उन्हें आत्मनिर्वर बना रहा है उसे हमारे वीर स्टैनिकों की ताकत और बढ़ रही है आज उनकी जरुरत को उनकी अपेशाओं को उनके परिवार की आवश्यक्ताओं को बहुत प्राथिकता देख करके गाम किया जा रहा है यह हमारे ही सरकार है जिसने वन रेंग वन पेंशन की चार दसक पुरानी मांग को पिछली शताब्दी की मांग इस शताब्दी में मैंने पूरी की मुझे संतोष हैं मैरे देश की सेना के जबानों के लिए मुझे सेवा करने का मौका मिला इस कालाग तो उतराखन के करीव क При gracious 1000 प्रिवारों को मिला है निवरूत Hem प्रिवार्वारों को मिला हुआ है साथियों उतराखन ने कोरोना के खिलाब लड़ाई में जी तरह का अनुशासन दिखाया है वो भी बहुत अभिनंदनी है सरानी है बवगोलिक कठिनाईयों को पार कर आज उत्राखन ने उत्राखन के लोगों को सत्प्रतिशत सिंगल डोज का लक्ष हासिल कर लिया है यह उत्राखन को ताकत का दर्शन कराता है उत्राखन के सामर्तों को दिखाता है और जो लोग पाहड़ों से परिचे हैं उनको पता है कि काम आसान नहीं होता है गंटों गंटों तो पहाड की चोटियों पर जा करके दो या पांच परिवार को वैक्षिनेशन दे करके रात रात चल करके घर पहुंचना होता है कष्ट कितना होता है मैं लाड लगा सकता हूँ उसके बाद भी उत्राखन ने काम किया है क्यों उत्राखन के एक एक नागिरित की जिंदगी बचानी है और इसके लिए मुख्यमंतर जी आपको आपकी टीम को में बढ़ाई देता को आज मुझे भी स्वाथ है कि जितनी उचाईयों पर उत्राखन बसा है जितनी उचाईयों पर उत्राखन बसा है उससे भी जादा उचाईयों को मेरा उत्राखन हासिल करके रहेगा बाबा के दार की भुमी से आप सब के आशिरवाद से देश के कौने कौने से संतों के महंतों के रुष्यों के मुनियों के आचारियों के आशिरवाद के साथ आज इस पवित्र धर्ती से अनेक संकल्पों के साथ हम आगे बढ़ें आज आज इक अमरुत महोत्सों में देश को नई उचाई पर ले जाने का संकल्प हर को ही करें दिवाली के बाद एक नया उमंग नया प्रकास नहीं वुर्जा हमें नया करने की ताकत दें मैं एक बार फिर भगवान के दारनात के चर्णों में आदि संकराचारी जी के चर्णों में प्रणाम करते हुए आप सभी को मैं एक बार फिर दिवाली के इस महापर्व से जेकर के छड़ पूजाता अनेक परवा आ रहे हैं अनेक परवों के लिए अनेक अनेक शुब कामनाए देता हूँ मेरे साथ प्यार से बोलिए भक्ती से बोलिए जी भर करके बोलिए जै केदार जै केदार जै केदार तन्यवाद